Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और फिर से मैं आप लोगों के लिए आया हूँ UKPSC एग्जाम आपके HORTICULTURE SUPERVISOR के लिए, जो आप में से बच्चे बायोलॉजी ग्रुप ले रहे हैं। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है बायोलॉजी ग्रुप में सेल, अ, जो ऑर्गन्स हैं उनको लेकर है, कैसे है। तो पहले सिलेबस जो है एक मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपका सिलेबस है जिसमें, अ, पहला जो है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल है। सेल साइकिल हम लोग कर चुके हैं, माइटोसिस के बारे में भी मैं आपको बता चुका था। आज जिसकी हम लोग बात या शुरुआत करेंगे वो है structure and function of the cytoplasmic organelles. ठीक है, या जो साइटोप्लाज्मिक ऑर्गन्स मिलते हैं आपके, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। वैसे तो ये सारे ही मिलते हैं जो आ, आप आगे देख रहे हैं, Nucleus हो गया, क्रोमोसोम हो गया, डीएनए स्ट्रक्चर हो गया, ये सारे मिलते हैं, बट मेन तौर पे साइटोप्लाज्मिक और थोड़ा इसको पहले समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले कुछ डायग्राम्स या इमेजेस को हम लोग पहले देखेंगे और समझेंगे किस तरीके से एमसीक्यू क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो जैसे कि आप ये देख रहे हैं structure of a typical eukaryotic cell. तो सबसे पहले आपको जो स्ट्रक्चर्स हैं वो एक दिमाग में रखने हैं। अगर हम देखें कि सबसे पहले आपका क्या हो गया, Plasma Membrane हो गया जो कि बाहर की तरफ है। फिर आप इसमें एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं और ये जो अंदर का है ये आप में से पता ही होगा सबको, ये क्या है आपका Cytoplasm है। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स बोलते हैं। ठीक, और जितने भी आपके सेल ऑर्गन होते हैं वो इसी साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स में आपके फैले होते हैं। अब एक एक करके इन साइटोप्लाज्मिक जो आपके ऑर्गन्स हैं अगर इनकी हम बात करें तो आपका क्या है, जैसे कि पाइनोसोम, ठीक, इसको दूर कर देता हूं मैं, और डेस्मोसोम, ठीक, उसके बाद टोनोफाइब्रिल्स, देन गोल्जी कॉम्प्लेक्स बड़ा कॉमन है, सेंट्रियोलस, उसके बाद आपका Nucleus, उसके बाद आपका न्यूक्लियोलस जो कि किसके अंदर है, Nucleus के अंदर है। उसके बाद आप देख सकते हैं न्यूक्लियोपोर, जिसके रास्ते जो है साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स से कोई भी चीज होते हुए कहाँ जाती है, Nucleus के अंदर जाती है। उसके बाद ठीक अगर आप देखें न्यूक्लियर पोर के बाहर आपको या उसमें बगल में आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये दसवां कर देता हूं मैं, टेंथ आपका क्या है, न्यूक्लियर एनवेलप है आपके। उसके बाद आप देख रहे हैं डॉट डॉट करके ये क्या है, ग्यारहवें नंबर का राइबोसोम आपका हो गया। फिर उसके बाद अगर हम बात करें, अ, क्रोमेटिन, बारहवां क्रोमेटिन आपका हो गया। लेकिन अगर आप देखें क्रोमेटिन की जो लोकेशन है, आप यहाँ से देखो एक क्वेश्चन बन जाएगा आपका एमसीक्यू के लिए कि क्रोमेटिन की जो सेल होता है उसके अंदर लोकेशन क्या होती है, यानी कि क्या जो आपका, मैं इधर लिख देता हूँ कि साथ साथ में आप लोग भी लिखते रहो, जो क्रोमेटिन है वो किसके अंदर होता है, ठीक है, क्या वो साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स के अंदर होता है? क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बनेगा आपका, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स के अंदर होता है, या जो आंसर है आपका क्या कि वो Nucleus के अंदर होता है, ठीक है। तो जैसे कि क्या टिक कर क्या हो गया कि जो क्रोमेटिन होता है वो Nucleus के अंदर होता है, ठीक है। थर्टींथ आपका अगर आप देखें cell organ granular endoplasmic reticulum, granular क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये डॉट डॉट क्या है आपके, Ribosomes हैं। फिर साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स में अगर आप देखें तो क्या फैले हुए हैं, फ्री Ribosomes फैले हुए हैं। फिर उसके बाद Mitochondria आपको दिख रहा है, इसको भी काफी पढ़ना पड़ेगा। और फिर उसके बाद ए ग्रैनुलर, यानी कि ये आपका फोर्टीन्थ हो गया फ्री राइबोसोम, फिफ्टींथ आपका Mitochondria हो गया, और उसके बाद ए ग्रैनुलर Endoplasmic Reticulum ये आपका सिक्सटींथ हो गया। रूटलेट्स भी है पर इतना पढ़ता नहीं है। तो मेन तौर पे ये सोलह आपके जो हो गए सेल के अंदर या साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स में जो है, और ये सत्रह के सोलह के बाद ये हम लोग भूल गए आपका क्या सत्रहवां आपका लाइसोसोम, बहुत सारे एंजाइम्स में इसमें होते हैं, और फिर अट्ठारह भी आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए सेकेंडरी वेसल्स। तो वीडियो को पॉज करके पहले ये सारे जो सेल ऑर्गन्स हैं उनके नाम लिख लो, जिससे आपको एक इमेजिनेशन रहे कि भाई हम सेल में क्या-क्या ऑर्गन्स पढ़ने वाले हैं और क्या-क्या इसके एग्जाम में हम एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकते हैं। अब दूसरे डायग्राम जो है वो आपका देखिए क्या लिखा है, हायर प्लांट का रखा गया है। इसमें अगर आप देखें तो सेल वॉल है जो कि आपकी किसमें नहीं थी, यूकैरियोटिक सेल में, यानी कि एनिमल सेल में नहीं थी। उसके बाद दूसरा अगर आप देखें तो वैक्यूल आपको दिख रहा है। उसके बाद थर्ड अगर आप देखें तो सेंट्रियोलस आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ, ये हम पहले अंदर की बात करेंगे, क्लोरोप्लास्ट एनवेलप आपको दिख रहा है। देन फिफ्थ आपको क्लोरोप्लास्ट दिखेंगे। देन सिक्स्थ आपको क्लोरोप्लास्ट राइबोसोम दिखेंगे इसके अंदर। फिर सेवेंथ आपको जो सेल ऑर्गन दिखेगा प्लांट में, डीएनए फाइब्रिल्स आपको दिखेगा। एट्थ जो कि उसमें भी था आपका एनिमल सेल में, Mitochondria हो गया। नाइन्थ अगर आप देखें तो पायरेनॉइड आपके हो गए। टेंथ ये सब में थे, दोनों में Endoplasmic Reticulum आपका हो गया। उसके बाद आप कह सकते हैं इलेवेंथ फ्री Ribosomes आपके हो गए, और ट्वेल्थ आपका Golgi Apparatus आपका हो गया। और फिर उसी तरीके से आपका क्या हो गया, Nucleus थर्टींथ, और उसके अंदर का न्यूक्लियोलस आप <clears throat> फोर्टींथ इसको मान सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ आपके प्लांट सेल का एक, एक स्ट्रक्चर आपका दे रखा है। तो हमको लगभग लगभग सारी चीजें ही पढ़नी पड़ेंगी, कुछ भी जो है आपके एमसीक्यू में बन सकता है। अब ध्यान रखना बच्चों, ये पढ़ते पढ़ते हमारा जो बायोलॉजी के आपके दो सेक्शंस हैं, यानी कि जिसमें आपका बॉटनी का सिलेबस भी दे रखा है और जिसमें आपका Zoology का सिलेबस भी दे रखा है, तो इससे हमारे दोनों जो टॉपिक्स हैं वो कवर अप हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि साइटोलॉजी बॉटनी में भी है और साइटोलॉजी Zoology में भी है, Zoology में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, सेल वॉल। यहाँ पे सेल वॉल आपको दिख रहा होगा, ये सबसे पहले मैंने रखा है प्लांट में सेल वॉल और Plasma Membrane की, ठीक है। तो सेल वॉल की अगर बात करें तो देखो पॉइंट पॉइंट वाइज आप जितना मैं आप लोग को डिक्टेट करता जा रहा हूँ पॉइंट पॉइंट वाइज बना के लिखते जाओ, सीधा, बहुत ज्यादा लंबे नोट्स नहीं बनाने हैं, कोशिश करेंगे कि जितने मैंने हाईलाइट किए उसी से आपके क्वेश्चन एमसीक्यू में आ जाए। तो देखो क्या लिखा हुआ है, the protoplasm of plant cell is separated, ठीक है, from the external world by cell wall, ठीक है। प्रोटोप्लाज्म जो ये अंदर का आपका हो गया प्रोटोप्लाज्म, पूरे बाहर की दुनिया से किससे सेपरेटेड है, आपके सेल वॉल से, ठीक है। और सेल वॉल क्या होती है, विच इज एंटायरली लैकिंग, खरीद तो क्या पढ़ना कि एनिमल में सेल में नहीं होती है, ठीक है, यही तो एक बेसिक डिफरेंस है। नाउ सेल वॉल के कुछ कैरेक्टर्स बताए गए हैं कि क्या होती है सेल वॉल, सेमी रिजिड होती है, तो यहाँ पे आप पॉइंट बना के लिख दो, सेल वॉल क्या होती है, सेमी रिजिड, पहला पॉइंट बनाओ अपने नोट्स में, सेमी रिजिड होती है, ठीक है, ठीक। दूसरा आपका सेल वॉल का एक और कैरेक्टर क्या है, लैमिनेटेड, लैमिनेटेड आपकी होती है, ठीक। और उसके बाद थर्ड क्या लिखा हुआ है, external and non living covering of the cell, ठीक, ये आपको ध्यान में रखना है। Cell wall is secreted by the cell itself, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यानी कि सेल वॉल बनती कैसे, तो खुद ही प्लांट सेल जो है वो सेल वॉल को बनाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एंड सेल वॉल मेन तौर में क्या, uh, क्या रखती है, यानी कि आप अगला पॉइंट बनाइए और यहाँ पे लिखो सेल वॉल कंसिस्ट, ऐसे एरो यहाँ लिख दो, छोटा लिखना है तो कंसिस्ट क्या चीज होती है सेल वॉल में, तो आप लिखना शुरू करो सेल वॉल में जो है कंसिस्ट या कंटेन अ कॉम्प्लेक्स, किसकी बनी होती है cell wall, polysaccharides carbohydrate the cellulose, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम में आएगा कि इन चारों में से जो सेल वॉल होती है वो किसकी बनी होती है, तो आप टिक करेंगे पॉलीसेकेराइडस कार्बोहाइड्रेट, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेल्यूलोज बोलते हैं। अब इस सेल वॉल का काम बात करें कि काम क्या है, तो भाई प्रोटेक्शन है, सपोर्ट है to the Plasma Membrane and Cytoplasm जो अंदर की तरफ है, ठीक। फिर cell wall of some plant cell, क्योंकि प्लांट जो है आपके बहुत वैरायटी के आपके होते हैं, has some canal like structure, ठीक है। और इस कैनाल लाइक स्ट्रक्चर को जो कि सेल वॉल के अंदर होता है उसको क्या कहते हैं, टिक करके आना प्लाज्मोडेस्मेटा, ठीक है, प्लाज्मोडेस्मेटा। तो देखो यहाँ से एक और हमको क्वेश्चन मिल गया एमसीक्यू के लिए। क्या क्वेश्चन मिलेगा बच्चों कि जो प्लाज्मोडेस्मेटा होता है वो किसमें होता है, प्लांट सेल में होता है कि एनिमल सेल में होता है? तो टिक करेंगे प्लांट सेल में होता है। और प्लाज्मोडेस्मेटा प्लांट सेल में एक्चुअल क्या होता है, अगर क्वेश्चन आएगा तो आंसर में लिखा होगा canals of cell wall called plasmodesmata. बच्चों समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है तो आ, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को बताइए इस चैनल के बारे में, जहां पे हम लोग आपका क्या HORTICULTURE SUPERVISOR के बायोलॉजी को कवर अप करेंगे। जल्दी मैं इसका लाइव क्लासेस शुरू करूंगा। अगर आप लाइव क्लासेस देना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फिर Plasma Membrane की बात कर लेते हैं। चलिए, तो most plant and animal cell have an external covering known as plasma lemma. उसको प्लाज्मा लिमा कहा गया है कुछ में, या कॉमा सेल मेम्ब्रेन और Plasma Membrane. यानी कि Plasma Membrane एक ऐसा स्ट्रक्चर है, यानी कि प्लाज्मा लिमा जो कि प्लांट सेल में भी है एंड एनिमल सेल में भी है। तो Plasma Membrane के बारे में और क्या लिखा हुआ है, is a living ultra thin elastic porous, कि भाई चीजें बाहर से अंदर, अंदर से बाहर जा सकें, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है। ठीक है, यानी कि Plasma Membrane के कैरेक्टर्स हो गए कि लिविंग होती है, अल्ट्रा थिन होती है, इसको लिख लो, इलास्टिक, पोरस और सेमी परमिएबल होती है। ठीक है, मेन फंक्शन देखें Plasma Membrane का, तो provide mechanical support and external form to the what, अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म है। अब देखो यहाँ पे ध्यान रखना, बायो के तो आप लोग सभी लोग तभी वीडियो देख रहे हो, प्रोटोप्लाज्म जो है वो किससे बना हुआ है ये भूलना नहीं, एग्जाम में आ सकता है। Cytoplasm प्लस Nucleus का आपका बना हुआ है। ठीक है, Cytoplasm और Nucleus का बना होता है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। ठीक ना, एक और पॉइंट देखो जो एमसीक्यू में आ सकता है, it consist of an outer and inner layer of protein and middle layer of lamella. ठीक है, यानी कि जो आपका Plasma Membrane है, ठीक है, वो आपको इमेजिन करना है कि तीन आपका लेयर्स का बना हुआ है। बाहर भी आपकी जो लेयर है वो किसकी बनी हुई है, प्रोटीन की बनी हुई है। ठीक है, और अंदर की जो लेयर है वो भी आपकी किसकी बनी हुई है, प्रोटीन की बनी हुई है। और बीच में आपका लिखा हुआ है साफ साफ मिडिल लेयर जो है किसकी है, आपकी लिपिड की बनी हुई है। अब इसको और आगे समझेंगे, बट अभी के लिए समझ लो, प्रोटीन, लिपिड, प्रोटीन, इस तरीके से आपका Plasma Membrane का स्ट्रक्चर दिखाया गया है।
फिर बात करते हैं Cytoplasm की, यानी सेल के अंदर का जो पूरा लिक्विड है। Plasma membrane is followed by cytoplasm, ठीक है, यानी कि Plasma Membrane जैसे खत्म होगा ये ना, सेल के अंदर Plasma Membrane पूरा हो गया। uh, और ये जो Cytoplasm होता है इसके क्या क्या लिखा हुआ है देखो, followed cytoplasm which is distinguished into following structure. तो दो स्ट्रक्चर आपके होते हैं, तो यहाँ पे लिख दो साइटो, एक पॉइंट बना के लिख दो Cytoplasm, उससे दो स्ट्रक्चर बनाओ। पहला लिखो साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, ठीक है, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स जैसे पिछले इमेज में दिखाया था, और दूसरा जो भी है साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर, जो कि हम लोग एक एक करके इसको कवर अप करेंगे। साइटोप्लाज्मिक यहां लिख दो स्ट्रक्चर, ठीक है। अब मैट्रिक्स क्या है देख लो, द स्पेस साफ साफ लिखा हुआ है बिटवीन दी Plasma Membrane जो बाहर की तरफ है and Nucleus is filled by amorphous trans homogeneous colloidal liquid called hyaloplasm और साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, ठीक है। सिंपल लॉजिक में कहें कि अगर ये आपका Plasma Membrane हो गया, इसके अंदर ये आपका Nucleus हो गया, ये जो पूरा आपका मैं शेडो कर रहा हूँ, ये आपका जो पूरा लिक्विड भरा हुआ है, इसके बारे में ये कह रहे हैं कि इसको साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, ठीक है, इसी को, इस पूरे लिक्विड को साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स या अल्टरनेटिव नेम पूछेगा हाइलोप्लाज्म कहते हैं। अब इस साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स में होता क्या है, तो लिख लो एक डाल के पॉइंट बनाओ, यहाँ पे लिखो साइटो, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ पर आप लोग वीडियो को पॉज करके पूरा लिखोगे। साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स कंसिस्ट क्या क्या होता है, वाटर पहला चीज हो गई, salt of sodium, potassium and other metals. फिर तीसरा क्या होता है, various organic compounds like carbohydrate आपको मिलेगा इस मैट्रिक्स में, लिपिड मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा, न्यूक्लियोप्रोटीन्स मिलेगा, न्यूक्लिक एसिड मिलेंगे like RNA, DNA and variety of enzyme जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, बट सब कुछ आपको इसी के अंदर मिलेगा। उम्मीद है यहां तक समझ में आपको आ गया होगा। देन साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर की बात करें तो मेन तौर पे जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर के अंदर हमको एक एक करके सारे स्ट्रक्चर हमको पढ़ने हैं जो यहाँ पे लिखे हुए हैं, इसको लिख लो, इंपॉर्ट इसको लिख लो, लिख के लो, इसको मैंने आपको यहाँ स्ट्रक्चर यहाँ बता ही दिया था। ये सारे स्ट्रक्चर हमको कवर अप करने हैं, जैसे कि pinosome, desmosomes, tonofibrils, Golgi complex, centrioles, Nucleus, nucleolus. तो ये वीडियो को पॉज करके सारे स्ट्रक्चर एक साथ लिख लो। इसमें से एक एक क्वेश्चन या पूरे में से साइटोलॉजी में से हो सकता है कि दस बारह क्वेश्चन आपके बन जाए। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद है आपको यहाँ तक का मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जल्द ही मैं बायोलॉजी ग्रुप की लाइव ऑनलाइन क्लासेस शुरू करने जा रहा हूँ। आप मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं जूम पे क्लास लूँगा और साथ ही साथ रिकॉर्डियो, जो अगर आप लाइव क्लास नहीं दे सकते हैं तो उसी लाइव क्लासेस का रिकॉर्डिंग होगी, तो रिकॉर्डेड जो कोर्स है वो भी आप मुझसे परचेज कर सकते हैं।